अमारिका में होने वाले रास्ट्रपती चुनाव में और चुनाव और नतीजों से पहले ही तैह हो गए हैं कि अमारिका में आएगा तो भारत के प्रधान बंदरी नरेंदर मोदी का दोस्त ही अमारेखा की रास्टरपती चुनाव अभी प्राइमरी दौर में चल रहे हैं लेकिन लगतार चार राज्यों में जीत के बाद रिपिब्लिकन पार्टी से उम्मिदवारों की रेस में डॉनल्ड ट्रम्प काफी आगी हो गए हो और ऐसे में उनका मुकाबला मौजूदा रास्टरपती और डेमोक्रेट उम्मिदवारी की रेस में काफी आगे चल रहे है जो बाइडन से होना तै है और ये दौनों ही नेता चाहे एक दूसरे से कितने भी अलग क्यों नहों लेकिन दौनों में एक बात तो एक जैसी है दौनों ही भारत के प्रधान मंत्री मोदी के अच्छे दोस्ते इस रिपोर्ट में देखिए मोदी क्रूक अच्छे रिपोर्ट वेस रोन एक सっ inglés खिने in 2024 रिवस इस या भारत के को अमेरिका में दुश्मन नमबर एक राश्वपती जो बाइडन और पूर्व राश्वपती डॉनल्ड ट्रम्प भारत के प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी के दोस्ट नमबर वन है चाहे ट्रम्प का शाशनकाल हो या फिर जो बाइडन का अमेरिका की भारत के साथ दोस्ती मजबूत से मजबूत होती जा रही है इधर अमेरिका में डेमोक्रेट और रिपब्लिकन पार्टियों के राश्वपती पत के प्रत्याशी चुनाओं आगे बढ़ रहे हैं दूसरी ओर अमेरिका में एक बार फिर से मोधी के दो दोस्तों के बीच राश्वपती पत के लिए टककर लगभगत तया हो गई है डेमोक्रेटिक पार्टि के लिए राश्वपती पत की उमीदवारी में राश्वपती जो बाइडन के आसपास कोई भी नज़र नहीं आ रहा और डॉनल्ड ट्रम्प भी अपने प्रतिदुन्दियों पर बड़ी बढ़त बना चुके हैं फिलहाल बड़े राज्ज दक्षिन कैरोलीना में रिपब्लिकन उमीदवारी की रेस में डॉनल्ड ट्रम्प ने जीत दर्च करके अपनी उमीदवारी लगभगपक्की कर लिया ट्रम्प ने दक्षिन कैरोलीना में निकी हेली को हरा दिया है ट्रॉम ठेल अगातार चौथे राज्य में बड़ी जीत दर्श की है। ऐसे में ट्रॉम का रिपब्लिगन पार्टी का उमीदवार बनना लगभगता हो चुका है। ट्रॉम के सामने निक्की हेली सबसे बड़ी चुरौती हैं। और अभी तक फ्रॉम को बान बे और हिली को सिर्फ 17 डेलिगेट का समर्थन मिल पाया है। अब डॉनल्ड फ्रॉम सुपर टॉज्डे में मुकाबला करने जाएंगे। वही निक्की हेली जो 2011 से 2017 तक साउथ करविला की गवर्नर रह चुकी हैं। उन्होंने डॉनल्ड प्रॉम को जीत के लिए बढ़ाई दी हैं। लेकिन हाल नहीं बानता हुए अपना अभियान जारी रखने का आईलान किया है। इस बीच अमेरिका की जनता के साथ साथ शाथ रिपपलिकन्स और डेमोक्रेट दोनों को इस बात का अंदाजा हो चुका है कि इस बार अमेरिकी राश्रोपती चुनाओ 81 साल के जो बाइडन और 77 साल के डॉनल्ड प्रॉम के बीच होने तै हो चुके हैं। यही वज़ा है जो बाइडन और डॉनल्ड प्रॉम भी अपने भाश्रों में एक दूसरे को निशाना बना रहे हैं। किसी दूसरे प्रत्याशी की दोनों नेता बात ही नहीं कर रहे है। बाइडन कैपिटल हिल की हिंसा को आज तक अमेरिकी लोगों को याद दिलाते रहते हैं। Donald Trump's campaign is about him, not America, not you. Donald Trump's campaign is obsessed with the past, not the future. He's willing to sacrifice our democracy, put himself in power. वहीं Donald Trump ने बड़ा कर दिया है। अगर जो बाइडन दो बारस अपता में आए, तो अमेरिका को बरबाद होने से कोई रोक नहीं सकता। Trump ने अवैद प्रवाचियों के मुद्दे को अमेरिका में हवा दी है, जिस पर उनको बड़ा सा मर्थन भी मिल रहा है। चलिए, अब आप ये समझ ये, क्यों कहा जा रहा है, बाइडन आए ये टरम अमेरिका को भारत के साथ जरूर चाहिए। दरसल भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थ्वेवस्ता होने के साथ साथ बड़ा बाजार भी है और 2023 में भारत और अमेरिका के बीच 200 बिलियन डॉलर से जारा का कारोबार हुआ है। भारत और अमेरिका बड़े रणनीतिक्स आड़ेदार भी हैं और कौार्ट में भी जापान और आश्रिल्या के साथ भारत और अमेरिका एक दूसरे के सायोगी हैं। बाइडन आते हैं तब भी भारत के अमेरिका से रिष्टे अच्छे हैं अच्छे चलेंगे प्रिंदू ट्रंप के आने से शायद भारत की गती भारत अमेरिका के रिष्टों की गती और भारत की अपनी ग्रोथ की गती अमेरिका के मदद से और जादा तेज हो जाएगी नि जुराओ कोई बिजी ते आए गातों मोदी का दोस्ति है बिलो रिपोर्ट जी मिलिया